सब्सक्राइब कीजिए sanskrit darshan चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे संस्कृत से संबंधित video आपको सबसे पहले प्राप्त हों।
sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। panchami vibhakti चल रही है और panchami vibhakti में हमने लगभग चार सूत्रों का अध्ययन किया है। आज हम दो सूत्रों, एक सूत्र के बारे में जानेंगे क्योंकि थोड़ा सा बड़ा है और विस्तृत भी है, तो हम इसमें चलते हैं। पहले panchami vibhakti, ठीक है। panchami vibhakti में एक सूत्र है, उसको ले लेते हैं, फिर हम उसकी व्याख्या करेंगे और उसके कुछ उदाहरण भी देंगे। हालांकि बड़ा है इसलिए मैं एक ही सूत्र के बारे में बताऊंगा आज। अन्य आरात इतरते दिक् शब्द दिक् शब्द आंच उत्तर पदाज आही युक्ते, ठीक है। तो अब हम यहाँ से इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करेंगे। अब तो अब हम एक इनको मैं क्रम से लिखता हूँ, फिर इसके बारे में बताने का प्रयास करूँगा। अन्य आरात इतर ऋते, ठीक है, दिक शब्द आंच उत्तर पद आच आही युक्ते, ठीक है ना। युक्ते का तात्पर्य है इनसे युक्त जो शब्द हों उन शब्द में सीधे पंचमी का प्रयोग कर लिया जाता है। याद रखना ये उपपद विभक्ति के अंतर्गत आती है, है ना। इसको मैं यहां लिख देता हूं, उपपद, है ना। तो अन्य का मतलब होता है भिन्न, इसमें इतर का भी प्रयोग कर लेते हैं और भिन्न का भी प्रयोग कर लिया जाता है। इतर शब्द ये दे रखा है ये, ठीक है, इसमें दो बार प्रयोग कर लिया गया है, ये समूह के लिए प्रयोग किया गया। आरात का मतलब होता है निकट या दूर, ये दोनों के लिए प्रयोग किया जाता है, निकट या दूर दोनों के लिए प्रयोग किया जाता है। इतर दो शब्द होते हैं, एक तो होता है इसका मतलब होता है इतर का भिन्न होता है और एक होता है नीच। तो यहाँ इतर से मतलब है भिन्न ही लेंगे यहाँ पर, ठीक है, नीच शब्द का प्रयोग यहाँ नहीं करेंगे। जैसे ब्राह्मणेतर, ब्राह्मण से अन्य या ब्राह्मण से जो नीच है, है ना, इस तरह से ये प्रयोग करे जाते हैं। नीच का मतलब नीचे, तो यहाँ इतर लिया है तो यहाँ भिन्न ही शब्द प्रयोग करेंगे इसके लिए अर्थ में। ऋते का मतलब होता है बिना, ठीक है। दिक शब्द, दिक शब्द का मतलब होता है जो दिशाएं हैं, दिशाएं यहाँ चार ही मुख्य मानी गई हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, और जो भी अदर दिशा दिशाएं बचती हैं आठ, वो इसमें सम्मिलित नहीं की गई हैं। तो मैं यहाँ लिख देता हूं पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ठीक है। अंचुतर पद, अंचुतर, आंचुतर पद क्या होता है? अंचु है ये, ठीक है। अब देखिए, अंचु एक धातु है, है ना। उत्तर पद, अंचु धातु जिनके अंत में हो वे पद। अब वे पद कौन कौन से हैं? वो पद हैं, वे पद हैं प्राक, प्रत्यक, उदक। ये दिशावाची है, याद रखना है ना, दिशा के रूप में ही प्रयोग किए जाएंगे ये, ठीक है। नहीं तो और भी इनके अर्थ लग जाते हैं, लेकिन ये दिशा के रूप में जब भी प्रयोग किए जाएंगे, अंचु धातु वाले जो पद हैं प्राक, प्रत्यक और उदक, उनके साथ में पंचमी का ही प्रयोग किया जाएगा। आज का मतलब होता है, ये भी एक, ये प्रत्यय है, ठीक है, प्रत्ययों के हम अध्ययन करेंगे तब जानेंगे। आज प्रत्यय हैं तो इनसे जो शब्द बनते हैं दक्षिणा, उत्तरा, इस तरह से ये प्रयोग किए जाते हैं। ऐसे ये उत्तराहि और दक्षिणाहि, ये थोड़ा बड़ा है, इनके शब्द जो हैं ये एक छोटे से सूत्र में दे दिया है, जब इसको विस्तृत किया जाता है फिर इनके फिर उदाहरण देखेंगे करके तो ये बहुत बड़ा हो जाता है। इसलिए मुझे एक ही सही लगा, मैंने कि एक ही इसमें बताया जाए, नहीं तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा और उसमें फिर वो समझ में भी नहीं आया कुछ। तो इसकी ये इस तरह से व्याख्या है, अन्य भिन्न। अब इसको थोड़ा सा देख लेंगे एक बार तो हम अनुवाद में गति करने में सक्षम हो जाएंगे, आराम से हम उसमें गति कर जाएंगे।
चलिए इसके बाद में हम थोड़े से उदाहरण देखेंगे और फिर अच्छे समझ में आ जाएगा। तो अब इनको एक बार हम देख लेंगे। देखिए, अन्य आरात इतर ऋते दिक्शब्द अंचुत्तर पद आच और आही, ये इनका अर्थ है। अन्य का भिन्न, आरात का निकट या दूर, इतर का भिन्न, ऋते का बिना, दिक शब्द है पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ठीक है। ऐसे अंचु धातु जिनके अंत में हो वे पद अर्थात दिक शब्द युक्त होने चाहिए, दिशावाची होने चाहिए, तो प्राक प्रत्यक और उदक। दक्षिणा उत्तराह ये आज प्रत्यांत शब्द हैं, दक्षिणा ही और उत्तराही ये आही प्रत्यांत शब्द हैं। इस तरह से इन शब्दों से युक्त शब्दों में पंचमी का प्रयोग किया जाता है। उत्तर पद मैंने बताया उपपद विभक्ति के बारे में विशेष रूप से हमने द्वितीय विभक्ति में इसमें अध्ययन कराया था, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जाकर के अवश्य देखें। उपपद विभक्ति से तात्पर्य है जो उपपद हैं, जो पद हैं, उनके साथ में दूसरे शब्दों के सीधे विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे पंचमी का प्रयोग किया जाएगा, इसमें कोई कारक नहीं बनाना, अपादान कारक नहीं बनाना, कुछ नहीं बनाना, सीधे पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। वहां तो हमने कारक बनाने सीखे थे कि किसकी कारक संज्ञा होगी, अब यहाँ कारक संज्ञा करने की कोई आवश्यकता नहीं है, सीधे ये शब्द होने पर दिए हुए शब्दों से सीधे पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। एक एक उदाहरण देखते चले जाएंगे यहाँ पे तो और बातें साफ होती चली जाएंगी। चलिए देख लेते हैं हम। हे देवदत्त, देवेंद्र से सुरेंद्र भिन्न है, ठीक है। अब यहां देवदत्त से कोई व्यक्ति कह रहा है कि हे, हे देवदत्त, आप सुनो, जो देवेंद्र है वो सुरेंद्र से भिन्न है, तो देवेंद्र भिन्न है सुरेंद्र से, ठीक है ना। तो देवेंद्र से याद रखना, देवेंद्र से भिन्न है, देवेंद्र से बिल्कुल अलग है, तो अलग यहां थोड़ी सी वो भी हम सेंस लेके चलेंगे, अर्थ लेके चलेंगे, तभी इसको सही से समझा पाएंगे या समझ में आ पाएगा। तो इसमें आ जाएगा हे देवदत्त देवेंद्रात, है ना, देवेंद्रात सुरेंद्र, हमने क्या पढ़ा है भिन्न की, अन्य, अन्य अस्ति, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये प्रयोग किया है। तो अब आपको थोड़ी सी बातें समझ में आ रही हो। मैं इसके लगभग आठ दस उदाहरण दूंगा, लगभग कोशिश करूंगा कि एक एक उदाहरण तो सभी का ले ही लें। तो चलिए अगले उदाहरण पर चलते हैं हम।
योगेंद्र के स्वभाव से सुरेंद्र का स्वभाव भिन्न है। ठीक है, अब देखिए स्वभाव से भिन्न है, ये भी वही अन्य क्या प्रयोग किया जाएगा इसमें, योगेंद्र के स्वभाव से, तो किससे अलग है या भिन्न है? इससे अलग है। किसका स्वभाव? सुरेंद्र का स्वभाव। ठीक है, तो हमें यह देखना पड़ेगा इसमें कि किससे भिन्न है, जिससे भिन्न होगा, जिससे अलग होगा, जिससे ये प्रक्रिया है जिसके बिना प्रयोग की जा रहे हैं, उसमें पंचमी का प्रयोग सीधे कर लिया जाएगा। तो क्या बन जाएगा? योगेंद्र स्वभावात, ठीक है, अन्य स्वभाव सुरेंद्र, योगेंद्र स्वभावात अन्य स्वभावाः सुरेंद्रः, इस तरह से ये प्रयोग हो जाएगा। मैं जल्दी जल्दी इनके उदाहरण देने का प्रयास कर रहा हूं और इसको एक दो बार आप देखेंगे, केवल एक प्रैक्टिस का, अभ्यास का विषय है, इसमें कुछ भी समझाने के लिए नहीं है। सीधे हमें जो शब्द है वो देखना है, उसके बाद जिससे पंचमी लानी है बस उस शब्द पे सीधे जाना और सीधे प्रयोग कर देना है। ठीक है, चलिए अगला उदाहरण देखते हैं। दूसरे को देखेंगे, याचना करने वाले हमारे से दूसरे ही हैं। ठीक है, याचना करने वाले हमारे से दूसरे ही हैं, तो दूसरे ही हैं, किससे दूसरे ही हैं? हमारे से। तो हमारे से में क्या हो जाएगी? पंचमी का सीधा प्रयोग कर लिया जाएगा, बाद बाकी ज्यों की तो हो जाएगा। क्या होगा इसका? याचना करता रहा अस्मत्, क्या आ जाएगा इसका? क्योंकि हमने देखा है दूसरे अन्य इतर का भी प्रयोग कर लेंगे, हमने इन दोनों को तो देख ही लिए हैं उदाहरण। इतरे खलु वर्तन्ते, ठीक है ना, क्या आ जाएगा? याचना करता रहा अस्मत् इतरे खलु वर्तन्ते। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। दूसरे ही हैं किससे? हमारे से, तो हमारे में पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा और सीधा प्रयोग ज्यों की त्यों हो जाएगा। चलिए दूसरा उदाहरण देखते हैं।
क्या आएगा अगला? ज्ञान के बिना मुक्ति नहीं। ठीक है, अब ज्ञान के बिना मुक्ति नहीं, मुक्ति किसके बिना नहीं है? ज्ञान के बिना। एक शब्द मिल गया हमको, इसमें पंचमी का प्रयोग कर दीजिए, बाकी सब ज्यों की त्यों हो जाएगा। बिना की हमने क्या देखी संस्कृत? ऋते, तो पहले ऋते लगा लीजिए, ऋते ज्ञानात ना मुक्ति। ठीक है, ऋते ज्ञानात ना मुक्ति, बस कुछ नहीं करना, बस एक शब्द है उसको प्रयोग सीधे कर लीजिए। उपपद विभक्ति का मतलब यही है, आय शब्द उससे और दिए हुए शब्दों में सीधे पंचमी का प्रयोग करके सीधा वाक्य बना दिया जाता है। चलिए अगले पे चलते हैं। आएगा अगला वाला, गुरुकुल किले के पश्चिम में है। ठीक है, अब हमें यहां देखना है, पूरा पश्चिम वाला चलाएगा ये, तो पश्चिम में है किसके? किले के, तो किले के पश्चिम में, तो किले में पंचमी का प्रयोग करके सीधा प्रयोग कर दिया जाएगा। गुरुकुलम दुर्गात पश्चिमम अस्ति, संति नहीं है अस्ति। ठीक है, उम्मीद है ये आपको समझ में आ रहा होगा। थोड़ा जल्दी से जल्दी कर रहा हूं इसको, क्योंकि इसमें समझाने को मुझे कुछ भी नहीं लगा, बस एक शब्द को पकड़ना है, दूसरे से सीधे पंचमी का प्रयोग कर देना है, बाद बाकी में जैसे हमने पीछे पढ़े हैं उन्हीं के अनुसार अनुवाद को बना देना है, इसमें कुछ नहीं है। चलिए हम अगले उदाहरण पे चलते हैं। इनके एक एक उदाहरण दूंगा क्योंकि ये थोड़ा बड़ा है, सभी उदाहरण देना तो यहाँ संभव नहीं है। आप अभ्यास करिए, यदि उसमें कहीं कोई समस्या आती है तो मुझे अवश्य कमेंट करें, तो उनको मैं कुछ ना कुछ उनकी व्यवस्था करने की सोचूंगा अवश्य। ठीक है, ये नगर विंध्याचल के उत्तर में है। ठीक है, अब हमें उत्तर मिल गया इसमें से। देखिए इसमें ये पश्चिम बता कर लिया हमने, उत्तर देख लिया, उत्तर में है किसके? विंध्याचल के। तो विंध्याचल में सीधे क्या प्रयोग हो जाएगा? panchami vibhakti का सीधे प्रयोग हो जाएगा, तो बन जाएगा ये इमानी नगराणि विंध्याचलात्, ठीक है, उत्तराणि सन्ति। उम्मीद है ये आपको सही से समझ में आ रहे होंगे। और थोड़ा सा इसमें जल्दी है, इसमें जल्दी करने का प्रयास कर रहा हूं क्योंकि इसमें बहुत सारे उदाहरण हैं, सभी को उदाहरणों को कम से कम ले लूं मैं, ये कोशिश कर रहा हूं, इसलिए इसमें थोड़ी जल्दी हो रही है। तो हम अगले उदाहरण पे चलते हैं। चलिए अब अगले वाले पे चलेंगे। इस झील के पूरब, पश्चिम और उत्तर में पर्वत हैं। ठीक है, अब देखिए पूरब, पश्चिम, उत्तर में क्या है? पर्वत हैं। किसके? इस झील के। अब इस झील से सीधे क्या प्रयोग कर लिया जाएगा? पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। और अंचुधाती वाली इसमें इसका उदाहरण करेंगे, प्राक, प्रत्यक और उदक, है ना। तो क्या बन जाएगा ये? अस्या सरस्याह। अब इसको ऐसे कर लीजिए या अस्मात् सरोवरात, ऐसे भी प्रयोग कर सकते हैं इसको। तो मैं यहां इसको भी लिख दूं, अस्मात् सरोवरात, दोनों का हम यहां प्रयोग कर सकते हैं। अब बाद बाकी ये शब्दों का प्रयोग कर लीजिए, प्राक, प्रत्यक, उदक, पर्वताः सन्ति। बस, संस्कृत में कभी भी ये कॉमा नहीं लगाए जाते। तो प्राक, प्रत्यक, उदक, पर्वताः सन्ति, सीधा इसमें प्रयोग है। अस्याः सरस्याः प्राक, प्रत्यक, उदक, पर्वताः सन्ति। ठीक है, चलिए अगले उदाहरण पर देखिए। अलवर के उत्तर और दक्षिण में खेत हैं। ठीक है, अब गौर से देखेंगे तो बात समझ में आ जाएंगी। उत्तर में और दक्षिण में क्या है? खेत हैं। किसके? अलवर के। अलवर के उत्तर और दक्षिण में। जब उत्तर और दक्षिण का प्रयोग कर रहा है तो अब हम आज धातु के बारे में प्रयोग कर रहे हैं इसमें, तो बन जाएगा ये, इसमें सीधे पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। क्या बनाएगा? अलवरात, या इसमें ऐसे भी कर सकते हैं अलवर नगरात, है ना, इसको भी लिख दूं मैं, अलवर नगरात उत्तराः दक्षिणाच्च क्षेत्राणि सन्ति। तो अब यहाँ पे देखिए अलवरात, अलवर नगरात, अलवर है ये, ठीक है, अलवर नगरात उत्तरा दक्षिणा च क्षेत्राणि सन्ति। अलवर के उत्तर और दक्षिण में खेत हैं। तो हमें देखना है अलवर में पंचमी का प्रयोग, बाकी सब ज्यों की त्यों कर देना है। हम अगले उदाहरण पर चलते हैं। चलिए, आश्रम भवन के उत्तर में भोजनालय और दक्षिण में विद्यालय है। ठीक है, आश्रम भवन के उत्तर में भोजनालय और दक्षिण में विद्यालय है। तो उत्तर में दक्षिण में भोजनालय है, उत्तर में विद्यालय है, किसके? आश्रम भवन के। ठीक है, तो इन शब्दों के साथ में इसकी पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। क्या बन जाएगा? आश्रम भवनात्, सीधे पंचमी का प्रयोग कर दीजिए, इसमें आपको कुछ करना ही नहीं है, सीधा इसमें पंचमी हो जाएगा। शब्द हैं हमारे पास, जो शब्द हमने याद किए हैं वो शब्द मिल रहे हैं और बाकी जो शब्द नहीं हैं उनसे सीधे पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो क्या बन जाएगा? ये वाला इसमें प्रयोग होगा, है ना, उत्तराहि भोजनालय दक्षिणाहि च विद्यालयः अस्ति। ठीक है, तो इसमें देखिए आ, अब एक बार मैं इसको और बताता चलूं, यहां पर जो दक्षिण में विद्यालय और उत्तर में विद्यालय है, ठीक है, भोजनालय है। तो अब हमें यही देखना है इसमें कि किसके उत्तर में किसके दक्षिण में है ना। जैसे पीछे हम जानकारी इसमें प्राप्त करते आए हैं कि प्रश्न ढूंढना हमने किसके शब्द का, तो इसमें भी मैं देख रहा हूं सभी लगभग उदाहरणों में किसके शब्द के द्वारा हमें प्रश्न का उत्तर अगर मिल जाता तो उससे हम सीधे पंचमी का प्रयोग कर लेते हैं। तो आश्रम भवनात् उत्तराहि भोजनालयः दक्षिणाहि चा, देखिए यहां पर थोड़ी सी गलत हो गया ये, दक्षिणाहि चा विद्यालय विद्यालयः अस्ति। तो यहां उत्तराही और दक्षिणाही जो शब्द हैं, ठीक है, ये मुख्य हैं और उनके योग में आश्रम भवन से पंचमी का प्रयोग किया गया है। तो मैंने थोड़ा सा इसमें जल्दी जल्दी समझाया है और उम्मीद है आपको ये सही से समझ में आया होगा। यदि अच्छे समझ में आया हो तो इस video को जरूर लाइक करें। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।